देखो, स्कैम मतलब होता है धोखा जिसमें किसी को पैसे के लिए बेवकूफ बनाया जाता है। परवार करते हैं और गलत तरीके से कमाय हुए पैसों के साथ गायब हो जाते हैं। ये लोग बहुत चालाक होते हैं और हमारे विश्वास को तोड़ने में माहिर होते हैं। पीछे रह जाती हैं बरबाद जिन्दगी। एक स्कैम न केवल आर्थिक नुकसान पहुंचाता है बलकि मानसिक और भावनात्मक रूप से भी हमें तोड़ देता है। स्कैम उतने ही पुराने हैं जितनी की हमारी सभ्यता समय के साथ ये भी बदलते रहे हैं। पुराने समय में ये स्कैम साधारन होते थे जैसे नकली सिक्के या जूठे वादे। लेकिन आज के डिजिटल दुनिया तक ये हर जगह छुपे हुए होते हैं बस मौका मिलने का इंतजार करते हैं। सोशल मीडिया, इमेल और यहां तक की फोन कॉल्स के जरिये भी ये स्कैमर्स हमें निशाना बनाते हैं। स्कैम को समझना, खुद को और अपने समाज को बचाने की दिशा में पहला जागरूपता और सतर्कता ही हमें इन धोखे बाजूं से बचा सकती हैं। इसलिए हमेशा सतर्क रहें और किसी भी संदिक्ध गतिविधी की रिपोर्ट करें। कुछ पैसे कमाने की हमारी चाहत का फायदा उठाते हैं। जैसे की नकली निवेश योजनाएं या पूंजी स्कीम्स। ये स्कैमर्स हमें जल्दी अमीर बनने का सपना दिखाते हैं। लेकिन अंत में हम अपने मेहनत की कमाई खो बैठते हैं। कुछ हमारी संबेदनाओं क को टार्गेट करते हैं। जैसे की भावनात्मक ब्लैकमेल या जूठे दावे। ये स्कैमर्स हमारी भावनाओं का फायदा उठाकर हमें धोखा देते हैं। जिससे हम मानसिक और भावनात्मक रूप से तूप जाते हैं। और कुछ तो ऐसे होते हैं जो बड़े-बड़े स संस्थानों का रूप धारण करके हमारी निजी जानकारी चुरा लेते हैं। ये साइबर अपराधी हमारे डेटा को चुरा कर उसे अवैद रूप से बेचते हैं या फिरौती मांगते हैं। रोमेंस स्कैम्स अकेले लोगों को निशाना बनाते हैं जो प्यार और साथी की तलाश में होते हैं। ये स्कैमर्स झूठे रिश्थे बना कर उनसे पैसे एंटते हैं, जिससे पीडितों का दिल तूट जाता है और वे आर्थिक रूप से भी कमजोर हो जाते हैं। जूठे रिश्थे बना कर उनसे पैसे एंटते हैं। बुजर्ग लोग Jonas अक्सर कमजो का शिकार होते हैं जो चमतकारी इलाज या लौटरी जीतने का वादा करते हैं. ये हमारे मानसिक और भावनात्मक स्वास्थे पर भी गहरा असर डालते हैं पीडितों को अक्सर भावनात्मक तनाव, शर्म और दूसरों पर से भरोसा उठ जाता है स्कैम्स का शिकार होने के बाद लोग खुद को अकेला और असहाय महसूस करते हैं इसलिए हमें सतर्क रहना चाहिए और दूसरों को भी इन खत्रों के बारे में जागरूख करना चाहिए डिजिटल क्रांती ने जहां एक तरफ हमें एक दूसरे से जोड़ा है, वहीं इसने हमारे जीवन को भी पूरी तरह से बदल दिया है हम अब पहले से कहीं अधिक जुड़े हुए हैं और यह कनेक्टिविटी हमें अंगिनत अफसर प्रदान करती है लेकिन इस कनेक्टिविटी ने स्कैमर्स के लिए भी नए रास्तिक कोल दिये हैं यह साइबर अपराधी इंटरनेट का उप्योग करके लोगों को धोखा देने के नए नए तरीके खोज रहे हैं इंटरनेट अपनी विशाल पहुँच और गुमनामी के साथ जटिल स्कैम का अड़्डा बन गया है जो भौगोलिक सीमाओं से परे हैं यह स्कैमर्स किसी भी कोने से अपने शिकार को निशाना बना सकते हैं और उन्हें पकड़ना बेहद मुश्किल हो जाता है फिशिंग इमेल, नकली वेबसाइट और फर्जी सोशल मीडिया प्रोफाइल आम हो गए हैं यह स्कैमर्स अंजान लोगों को अपने जाल में भंसाते हैं और उनकी व्यक्तिकत जानकारी चुरा लेते हैं फर्जी सोशल मीडिया प्रोफाइल के माध्यम से यह अपराधी लोगों को धोखा देते हैं और उनकी समवेधन शील जानकारी का दुरुप योग करते हैं यह एक गंभीर समस्या बन गई है जिससे निपटना बहुत जरूरी है क्रिप्टोकरेंसी स्कैम इस नएक शेत्र के आकरशन और जटिलता का फायदा उठाते हुए तेजी से बढ़ रहे हैं लोग अपनी डिजिटल संपत्ती को सुरक्षित समझते हैं लेकिन ये स्कैमर्स उ तूटने के नए तरीके खोज लेते हैं डिजिटल दुनिया की गती और गुमनामी अपराधियों को ट्रैक करना मुश्किल बना देती है जिससे स्कैम के खिलाफ डड़ाई और ही जटिल बुजाने है हमें सतर प्रहना होगा और इन खत्रों से बचने के लिए उचित कदम उठाने होगे जागरूपता और साबधानी ही हमारी सबसे बड़ी सुरक्षा है इतिहास ऐसे स्कैम से भरा पड़ा है जिन्होंने लोगों का ध्यान खीचा है जो इस तरह की योजनाओं की क्रूरता और विनाशकारी परिणामों की याद दिलाते हैं चार्ल्स पोंजी जिसका नाम पिरामिट स्कीम का परियाय बन गया ने हजारों लोगों को निवेश पर असाधारन रिटर्न का बादा करके धोखा दिया बर्नी मेडॉफ वित्तिय दुनिया के एक सम्मानित व्यक्ति ने इतिहास की सबसे बड़ी पोंजी स्कीम को अंजाम दिया जिससे अर्बों का नुकसान हुआ और निवेशकों का भरोसा डगमगा गया ये हाई प्रोफाइल मामले स्कैम के व्यापकता और सतर्कता के महत्व को दर्शाते हैं भले ही आप भरोसे मंद व्यक्तियों या संस्थानों के साथ काम कर रहे हो स्कैम चाहे वे कितने भी जटिल या तकनीकी रूप से उन्नत क्यों न हो अंतता मानविय पहलू पर निर्भर करते हैं वे दूसरों पर हमारे स्वाभाविक विश्वास जल्दी अमीर बनने की हमारी इच्छा और जरूरत के समय हमारी कमजोरी का फायदा उठाते हैं स्कैमर्स द्वारा इस्तिमाल किये जाने वाले मनोवैज्यानिक हतकंडों को समझना उनके भ्रामक जाल से बचाव के लिए महत्वपून है स्कैमर्स अकसर तातकालिकता या कमी का माहौल बनाते हैं जिससे लोग जल्दबाजी में फैसले लेते हैं वे अपना जाल बिचाने से पहले अपना पन और चापलूसी का इस्तिमाल करके विश्वास हासिल कर सकते हैं इन हथकंडों को पहचानना संभावित स्कैम को पहचानने और उनसे बचने के लिए आवश्यक है धोखे को पहचाने, खतरे की घंटी और चेतावनी संकेत हालांकि स्कैम बहुत ही विश्वसनिय हो सकते हैं लेकिन अकसर ऐसे संकेत मिलते हैं जो हमें उनके भ्रामक प्रकृती के प्रती सचेत कर सकते हैं जो आउनफर सच होने के लिए बहुत अच्छे लगते हैं, वे अकसर जूटे होते हैं दबाव बनाने वाली विक्री रणमीती, बिना मांगे संपर्क और निजी जानकारी के लिए अनुरोध ये सभी खतरे की घंटी हैं जो शक पैदा करते हैं अपने मन की सुनो, अगर कुछ गलत लगता है तो शायद हैं किसी भी वित्तिय निर्णय लेने से पहले अंजान कंपनियों या व्यक्तियों पर अच्छी तरह से रिसर्च करें और विश्वसनीय स्रोतों से सलाह लेने में कभी संकोच न करें धोखे की कीमत, कानूनी और सामाजिक परिणाम स्कैम के परिणाम पीडितों को हुए ततकाल वित्तिय नुकसान से कहीं अधिक होते हैं स्कैम संस्थानों, व्यवसायों और व्यक्तियों में विश्वास को कम करते हैं वे बाजारों की इमानदारी को कम आगते हैं और आर्थिक गतिविधियों पर बुरा प्रभाव डाल सकते हैं। दुनिया भर की कानून प्रवर्तन एजेंसियां सक्रिय रूप से स्कैम का मुकाबला कर रही है। लेकिन यह लड़ाई आसान नहीं है। इंटरनेट की गुम्नाम प्रकृती और कई स्कैम की वैश्विक पहुँच अभियोजन को मुश्किल बना देती है। स्कैम के खिलाफ लड़ाई में जन जागरुटा बढ़ाना और सतरकता को बढ़ावा देना महत्वपूर्ण हथियार बने हुए हैं। स्कैम के खिलाफ बचाव की पहली पंक्ती लोगों को खुद को बचाने के लिए ग्यान और साधनों से सशक्त बनाना है। शिक्षा महत्वपूर्ण है, स्कैमर्स द्वारा नियोजित हथकंडों को समझ कर व्यक्ती संभावित खतरों की बहतर पहचान कर सकते हैं और उनसे बच सकते हैं। बिना मांगे आउनफर से सावधान रहें, चाहे वह फोन, इमेल या सोशल मीडिया से मिले हों। किसी भी वित्तीय लेंदेन में शामिल होने से पहले व्यक्तियों या संगठनों की पहचान जरूर सत्यापित करें। सौफ्ट्वेर और सुरक्षा प्रणालियों को अपडेट रखें और आउनलाइन साजह की जाने वाली जानकारी के बारे में सावधान रहें। एक सामुहिक जिम्मेदारी सतरक्ता की संस्कृती को बढ़ावा देना। स्कैम का मुकाबला करना केवल कानून प्रवर्तन एजेंसियों या सरकारों की जिम्मेदारी नहीं है। इसके लिए एक सामोहिक प्रयास, सतरकता और जागरूकता की संस्कृती को बढ़ावा देने की साजह प्रतिबधता की आवश्यक्ता है। खुद को और अपने प्रियजनों को आम स्कैम और उनके चेतावनी संकेतों के बारे में शिक्षित करें। संदिख्ध स्कैम की सूचना संबंधित अधिकारियों को दें। एक साथ काम करके हम सभी के लिए एक सुरक्षित, अधिक सुरक्षित दुनिया बना सकते हैं। याद रखें, जब स्कैम की बात आती है, तो रोक थामी बचाब है।